Hi guys, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज के इस वाले ब्लॉग में आप लोग देखेंगे हमारा जो नया वाला घर है उसका home tour. तो एक घर को मैंने अच्छे से मतलब सेट कर लिया हूँ और छोटे छोटे जितना भी मेरे पास डेकोरेटिव पीस था उसको अच्छे से मैंने जो जिस जगह पे जो चीज़ रखना है उसको अच्छे से रख दिया हूँ। तो चलिए देखिए फिर कैसा लग रहा है आपको नया वाला घर और इसको मैंने अच्छे से कैसे सेट किया हूँ, आप लोगों को कैसा लग रहा है। तो चलिए फिर एंट्री करते हैं मेन डोर से। गाइज ये है मेन डोर। तो मेन डोर के सामने यहाँ पे हमने शूज स्टैंड और एक स्टूल रखा हूँ बैठ के शूज़ वगैरह पहनने के लिए। चलिए कलिंग बेल है ये, और यहाँ पे कर्टन भी डाला हुआ है मेन डोर में, कोई मेरून कलर का कर्टन फ्लोरल वाला। और चलिए एंट्री करते हैं। डोर मैंने ओपन कर लिया हूँ और एंट्री करते ही यहाँ पे ये देखिए वॉल पेंटिंग जो होता है स्टिकर यहाँ पे लगाया गया है। पहले से ही था, हमने नहीं लगाया, पहले से ये था भगवान श्री कृष्ण का। तो यहाँ पे अच्छा लग रहा है। ये आगे चलिए, यहाँ पे अम्ब्रेला रखा हुआ है और रूम का की जो है यहाँ पे एक हुक है वहाँ पे रख दिया हूँ। और ये देखिए ये इसको मैं यहाँ पे लगाया हूँ, अच्छा लग रहा है। मेन डोर से आने के बाद ये थोड़ा सा स्पेस एरिया है और ये है पूरा हॉल का एरिया। तो देख लीजिए आप लोग कैसा लग रहा है। और अंदर चलिए आप लोगों को मैं पूरा घुमा के दिखाती हूँ।
Miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Guys हम लोग मेन डोर से एंट्री कर गए हैं और ये है बड़ा सा हॉल। यहाँ पे आप देख सकते हो ये बॉक्स है, हमारा बॉक्स है। बॉक्स के ऊपर हमने टीवी रख दिया है और ये पूरा हॉल की एरिया है। यहाँ पे वॉल क्लॉक जो है यहाँ पे रखे, यहाँ पे लगाया हुआ है। और ये वाला की स्टैंड यहाँ पे है और हॉल में ही हमें वॉशिंग मशीन रखना पड़ा। और ये है लॉन्ड्री बैग और वॉशिंग मशीन जो है वो कवर के साथ है, अच्छा लग रहा है मेरून कलर का। और यहाँ पे हम कॉटन भी डाल दिए है मेरून कलर का। और यहाँ पे सीट मतलब नीचे बैठने के लिए यहाँ पे एक छोटा सा गद्दा था, उसमें मैं बेडशीट डाल के यहाँ पे बैठ के टीवी वगैरह देखने के लिए यहाँ पे डाल दिया हूँ।
और यहाँ पे रोहित का बुक्स और उसका बैग, ये ABCD alphabet number वगैरह यहाँ पे दीवार पे लगा दिया हमने। वो पढ़ाई करता है, उसको तोड़ फोड़ भी दिया है, मतलब फाड़ दिया है अभी। और यहाँ पे भगवान जी को रखे हमने। ऑलरेडी मैंने जब मंदिर बनाया था आप लोग के साथ शेयर की हूँ। और इसके ऊपर ही मैंने कुछ डेकोरेटिव पीस जो है था उस घर में, ये रेड फोर्ट से लेके आई थी। और एलिफेंट, छोटा वाला एलिफेंट, यहाँ पे दो फ्लावर का पॉट जो है वो रखा हूँ। डेकोरेटिव पीस जो मेरे पास था तो यहाँ पे मैंने रख दिया हूँ हॉल में ही। और ये वाला बैग में भगवान जी का सारा सामान, एक्स्ट्रा सामान जो है वो रखा हुआ है, क्योंकि छोटे वाले मंदिर में नहीं आ रहा था तो ऊपर रख दिया हूँ, जो कि डेली बेसिस में यूज़ नहीं होता है तो उसको ऊपर रख दिया हूँ, ये अच्छे से सेफ होके रहा। और यहाँ पे है खिड़की, खिड़की में भी हमने मेरून कलर का विंडो कर्टन जो है वो लगा दिया हूँ। और ऊपर आप देख सकते हो ताजमहल के पास और इंडिया गेट के पास हम लोग का फ़ोटो जो है वो हमने लिए थे, उसको फ्रेम बना के लगा दी। और ये रहा बेडरूम। पहले आप लोग हॉल अच्छे से देख लीजिए, किचन देख लीजिए, लास्ट में बेडरूम दिखाऊंगी आपको, ठीक है। और यहाँ पे रोहित का खिलौना एक बैग में, लॉन्ड्री बैग है उसमें रख दिया हूँ। और इस वाले बॉकेट में <laughs> सारे जो कपड़े सूखा हुआ है वो वाले कपड़े अभी लेके आई हूँ मैं छत से।
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
अब चलिए किचन की तरफ। किचन और वॉशरूम दोनों साइड ही पे ही है। और यहाँ पे ये वाला लटकन यहाँ पे मैं लगा लिया हूँ और ये वाला पाउच भी यहीं पे लगाया हूँ। यहाँ पे सामने है वॉशरूम और ये है किचन, तो ये एक सेपरेट एरिया है। और ये है वॉश बेसिन, उसके नीचे मैंने ड्राई वाला डस्टबिन जो है वो रखा हूँ। और ये रहा हमारा टूथपेस्ट, ब्रश वगैरह स्टैंड जो है। और यहाँ पे वॉशिंग मशीन का स्टैंड। यहाँ पे है वॉशरूम। वॉशरूम भी देख लीजिए कैसा है, छोटा सा है बट अच्छा है, इतना एरिया का है।
और वॉशरूम के अंदर ये इसके ऊपर हमने रख दिए है। यहाँ पे हमारा जो भी डेली ऐसे बाथरूम का आइटम वो यहाँ पे रख दिए है। छोटा सा है, चलेगा। ये छोटा सा बाथरूम। बाथरूम के बगल में ही किचन है। चलिए किचन का टूर दिखाती हूँ आपको किचन कैसा है। एंट्री करते ही यहाँ पे फ्रिज है हमारा। तो फ्रिज के ऊपर मैं ज़्यादा सामान कुछ नहीं रखा हूँ क्योंकि यहाँ पे बहुत सा मतलब स्पेस है रखने के लिए। ऊपर आप देख सकते हो ये पूरा है सामान रखने के लिए। और सेल्फ जो है किचन का सेल्फ आप देख सकते हो, सेल्फ नहीं है। ये देखिए पूरा चारों तरफ यहाँ पे है जो भी ऊपर रखने के लिए, और नीचे भी पूरा आप सामान रख सकते हो। बट किचन में सेल्फ नहीं है इसलिए मैं नीचे सारा सामान रख दिया हूँ। ये देख सकते हो आप, सारा डब्बे वगैरह यहाँ पे मैं नीचे रख दिया हूँ अच्छे से अरेंज करके। और हमारा सारा सामान जो भी डब्बे वगैरह नीचे आराम से आ गया, ये देख सकते हो। और यहाँ है आलू प्याज का स्टैंड, यहाँ पे डस्टबिन, यहाँ पे पानी बॉटल, यहाँ पे पानी रख दिया हूँ। यहाँ पे बर्तन धोने के बाद यहाँ इसमें रखती हूँ और पानी निचोड़ने के बाद वो वाले टॉप में रख देता हूँ। और यहाँ पे एक पॉइंट है ग्राइंडिंग करने के लिए, मिक्सचर पॉइंट। यहाँ पे एक खिड़की है, बड़ा सा खिड़की है। और ये है बेसिन, वॉश बेसिन। और ये खिड़की है। और ये आ गया हमारा, ये देखिए कितना बड़ा एरिया किचन का। यहाँ पे भी एक खिड़की है किचन में, दो खिड़की है, यहाँ पे एक है और यहाँ पे एक है। और बाहर का व्यू देख लीजिए, ग्रीनरी ग्रीनरी है पूरा, अच्छा लग रहा है। इस वाले खिड़की में नेट लगाया गया है, ऐसे आप इसको खोल सकते हो। नेट जो है बहुत गंदा है, ऑयली हुआ है, साफ करके नहीं दिए है।
ये रहा गैस स्टोव। और यहाँ पे मैं जो भी ऑयल वगैरह डेली जो कुकिंग में लगता है ऑयल हो गया, यहाँ पे सूखी मिर्ची, तेज़ पत्ता, जो भी पाउडर मसाले हो गया, जो भी डेली एसेंशियल है ये मैं ऊपर रखा हूँ पास में ही, ताकि मुझे इजी हो जाए कुकिंग में। और सारा सामान मैं ये नीचे में ही रखा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। यही है किचन, मेरा किचन जो है नए घर में। और दरवाज़ा भी है किचन में, जब चाहो आप दरवाज़ा भी बंद कर सकते हो। गाइज ये है बेडरूम, और बेडरूम में यहाँ पे खिड़की है जहाँ पे मैंने दोनों कलर का कर्टन जो है डाला हूँ, क्योंकि एक टाइप का कर्टन मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, थोड़ा डल डल लग रहा था, तो मैं दोनों कलर का कर्टन जो है वो डाल दिया हूँ। और यहाँ पे ऊपर वही ताजमहल वाला फ़ोटो जो है हमने फ्रेम बना दिया वो रखा हूँ। और ये एक बड़ा सा गॉडरेज कवर्ड जो बोलते हैं वो हमारी उन्होंने दिए हैं। और इसके ऊपर कुछ डेकोरेटिव पीस जो है यहाँ पे ताजमहल वाला जो ग्रुप फोटो है वो रखा हूँ। और ये एक है और एक है लाफिंग बुद्ध। और यहाँ पे कम्बो रखने के लिए यहाँ पे रख दिया हूँ। और जैसे कि आप लोगों को मैंने दिखाया था जब शिफ्टिंग के टाइम पे, यहाँ पे ऊपर स्पेस है और ऊपर हमने जो भी सामान है वो रख दिया हूँ। और ये रहा बेड। बेड में मैंने अच्छा सा बेडशीट जो है नया वाला बेडशीट वो डाल दिया हूँ, अच्छा लग रहा है। पिंक एंड वाइट कलर का फ्लोरल वाला बेडशीट है, अच्छा लग रहा है। ये वाला बेड जो है ये देखिए, ये लोहे का है बेड, बहुत हेवी है, मूव करने में बहुत दिक्कत होता है हमें। और ये रहा छोटा सा रूम है, इतना बड़ा नहीं है। और यहाँ पे छोटा सा मिरर मैंने लगाया हूँ मेकअप के लिए, क्योंकि यहाँ पे कुछ है ही नहीं, ड्रेसिंग <laughs> टेबल वगैरह कुछ है ही नहीं। और ये है डोर, डोर के पीछे ऐसे जो आ रहा है ना ये हुक, तो इसको आप लगा सकते हो, डबल टैप वाला होता है तो इसको आप लगा सकते हो। यहाँ पे दो लगाया है।
हैंगिंग के लिए राजीव के लिए है, मेरे लिए तो नहीं है। और बेड के पास में ही स्विच बोर्ड वगैरह है, जो फैन चलाने के लिए दिक्कत नहीं है। और ये वाला फ़ैन भी उन्होंने दिए हुए हैं। ठीक है, देख लीजिए बेडरूम कितना बड़ा है।
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Guys यही था हमारा छोटा सा प्यारा सा घर का home tour. होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगे तो please like share and subscribe to my channel. तो इस वाले घर, पिछले वाले जो भी घर, पुराना वाला घर था, उस वाले घर से अच्छा लग रहा है, हमें भी अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा स्पेस भी है। और हॉल के एरिया की मैं बात करूँ तो हॉल बहुत बड़ा है, आराम से कोई भी खेल सकता है आराम से, मतलब स्पेस बहुत ज़्यादा लग रहा है। तो हमें तो अच्छा लग रहा है, आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताना गाइस। तो चलिए आज के इस वाले ब्लॉग में इतना ही था, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वाले ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, bye.